नमस्कार साथियों डॉक्टर उमंग खरनाव उपैथे क्लीनिक के इस प्रोग्राम में आपका स्वागत है साथियों आपने जिस आइकन को देख कर इस आइकन को क्लिक करके इस वीडियो तक आए है हम निशित रूप से आपको उसी बात का संतोष जनक जवाब देंगे हम आपको बताएंगे साथियों वहाँ जादूई नुस्खा जो एक रुपए में तियार हो सकता है इतिहास में दर्ज है, गिनिस बुक आफ वर्ड रिकॉर्ड में दर्ज है चाइना का हुआंगो विलेज यहाँ की जो लेडिस हैं जो यो वोमन कही जाती एक ट्राइब है यो वोमन, रेड यो वोमन होती है इनके बाल 6 फिट लंबे पाए जाते हैं और यहाँ गिनिस बुक आफ वर्ड रिकॉर्ड में सबसे लंबे बाल होने के रूप में दर्ज है हम आपको बताएंगे वहाँ चुक नुसका जो इन बालों को इत्ता लंबा करता है या यह अपने इस तरह बाल लंबे करती हैं इसके अलावा साथियों जापान में आज से 790-1145 इसवी के वक्त में आज से 1200 साल पहले जापान की इंपीरियल कोट की याइन पीरियट के दोरान इंपीरियल कोट की लेडीज भी यही नुसका करती थी और उनके बाल 6 फिट से लंबे रहते थे यह इतिहास में दरजय हिस्टोरियंस ने इसके बारे में लिखा है और जब हिस्टोरियंस ने खोज करी तो उनोंने देखा कि यही जादुई नुसका है जो आपको बताए जा रहा है इस वीडियो में बताए जाने वाला है जिसके होते हुए वहाँ अपने बालों को 6 फिट से लंबा करते हैं हम भी आपको यहन उसका बताते हैं वहान उसका जो बहुत असानी से आधे घंटे में तियार हो सकता और आधे घंटे में किबल आपको 5 मिनिट शुरू में देने आधे घंटे के और 5 मिनिट आधे घंटे के आखिर में देने यानि कुल 10 मिनिट में आपका यहन उसका आपको वहां 70 साल के बाद सपेद होना शुरू होते हैं 70 साल तक बाल काले रहते हैं अगर ये नुस्का हमें पहले पता होता तो हम अपने बालों में भी इसको लगा लेते बहराल अब हमको पता लगा है तो हम अपने बालों में इसको अवस्थ लगाएंगे पालकाले तो नहीं होंगे लेकिन quality improve होगी और जो है लाब मिलेगा आप लोग जो हमारे जवान साथी भाई बहन चोटे भाई बहन और साथी हैं और हमाई महिलाएं हैं परिवार की वहाँ इस नुस्के को apply कर सकती हैं इससे उनके बालों की hair growth भी होगी क्योंकि यही नुस्के से मैं फिर repeat कर रहा हूँ Guinness Book of World Records होड़े तो चाइना का Huangu Village की radio woman है वहाँ अपने बालों को 6 feet लंबा करती आई हैं और आज के present time में भी present tense की बात कर रहा हूँ आज के वक्त में भी उनके बाल 6 feet तक लंबे होते हैं इसी नुस्के से आज में आपको वैसे ही बाल बनाने का अचुक गुटने के नीचे तक होते थे तो वो तो चलिए परचार करके वो फोटो डालते थे लेकिन आज में आपको वैसे ही बाल बनाने का अचुक घरिलू नुस्का बताता हूँ बहुत देर नहीं करता हूँ साथियों आपको कुछ साथी हमारे ABC काईज करते हैं तक साब बात को लंबा खीट देते हैं लेकिन अगर हम आपको तथ ही नहीं बताएंगे कि तो फिर आप उसको करेंगे नहीं और करेंगे नहीं तो लाब कैसे मिलेगा अब जब आपको मालूम है कि इस नुस्के से यांग हू विलेच की जो चाइनीज जो आज प्रेजेंट में गिनिस बुक और वर्ड रिकॉर्ड हो रहे हैं से लंबे बालों के लिए वाइस नुस्के को करती तो निश्चित रूप से आप और हम भी करेंगे उससे कन्विन्स हो जाएंगे क्योंकि डेटा हमारे सामने हैं बताते हैं साथियों आपको बालों को छे फिट तक लंबा करने का कारगर होमियोपेथिक नुस्का बलकि होमियोपेथि वर्ड तो आदत हो गाई जोड़ने की कारगर नुस्का जो आपको बालों को लंबा करेंगा आपको साथियों कुछ जाजा नहीं करना है, आपको आधा कप चावल लेना है, चावल यानि राइस्टियों हमारे घर में होता है, हम लोग रोज खाते हैं, आपको आधा कप चावल लेना है, उस चावल को आपको अच्छे से पानी में धो लेना है, तीन बार आपको चावल ताकि उसमें कोई impurity न रहे जाए उसके बाद आपको उस चावल को जो है वो तीन कप बराबर पानी में डाल देना है यानि तीन कप पानी आदा कप चावल इसको आपको आपस में मिक्स कर लेना है थोड़ा सा शेक कर लेना है इसको आदे घंटे के लिए आपको रख देना है कोशिश करिए धूप में रखिए सन में रखिए तो कि सन जो है जो reactions हो रहे होते हैं water और rice के बीच में उसको तेस कर देता है तो अगर इसको आप धूप में आदा घंटा रख देंगे तो बहुत अच्छा है तो 25 मिट से आदा घंटा 25 मिट से हाफ एना अट तक इसको धूप में रख दीजे उसके बाद इसको वापस ले आईए इसको आप एक पोरस कपड़े से किसी दूसे वेसिल में दूसे ग्लास के वेसिल में छान लीजे ग्लास में लग कांच का बरतन होना चाहिए या कांच का कोई bottle होनी चाहिए उसमें आप इसको छान लीजे वो जो rice water आपका तियार होगा वही आपका 6 फिट बाल करने का नुस्खा है आप इस rice water को लीजे और आप अपने बालों में इसको apply कर लीजे 20 मिनिट तक इसको बालों में लगा रहन दीजे उसके बाद आप बालों को धो लीजे जब 20 मिट से आदा घंटा आप बालों में लगा रहन देंगे और इसको आप धो देंगे ऐसा आप मैं कहूंगा तीन महीने तक लगातार करेंगे रिजेट ये एक महीने में देने लगेगा और बालों की quality तो ये एक हपते में सही कर देगा लेकिन आप तीन महीन तक इस नुस्के को करेंगे तो निश्चित रूप से आप पाएंगे कि आपके बालों की growth बढ़ गई बालों की quality बढ़ गई बाल असमे सफेद होना रूप गए बहुत अचूप नुस्का है सातियों जब Guinness Book of World Record Holder इसको कर रहे हैं जपान के इंपीरियड कोर्ट में आज यह से जो इतिहास में दर्ज है हैंग पीरियड में सन 1100 में महिलाओं नहीं करा तो उनके बाल 6 फिट लंबे हो गए थे और 70 साल के बाल सफेद होते थे तो क्यों नहीं हम कर सकते हैं एक साथी और सवाल आते है कि इसको क्यों काम करेंगा यह नुस्का साति इसलिए काम करेंगा कि इस राइस वाटर जो आपने त्यार करा है इसमें आपको आइनोसाइटः और पाइट फाइटनिन एसिड यहां दोने कंपाउड इसमें आ गए हैं ट्रांसफर हो गए है राइस से, आइसोसाइटॉल साथियों वहाँ compound है, जो आपके हेर की quality को maintain रखने में सबसे important compound होता है, और यहाँ बहुत लाबकारी होता है, तो आप इसमस्के को करिए और आप इसका लाब पाईए, इसका फाइदा एक और होता है साथियों, यहाँ आप आपके बालों का घरसन कम हो जाएगा, surface tension कम हो जाएगा, friction कम हो जाएगा, तो भी आपके बालों की quality अच्छी होगी और आपके बाल जहना रुकेंगे, बहुत आसान सी चीज है, आप इसको करिए, और इसका जादोई effect देखिए, और हमको comment portion में आप लिखिए, कि आपको ल करिए सातियों और हमको बताएगे, आपके मन में कोई query हो, तो आप WhatsApp notification या YouTube notification में अपनी query को लिख सकते हैं, कोशिश करेंगे, आपकी बात का संतोज जनक जवाब दे पाएगे, अगर आपको सातियों है वीडियो अच्छा लगा हो, तो इस वीडियो को like करिए, share करिए, अप अब उमीद करते सातियों यहान उसका आपके बहुत काम आएगा, आपके मेहनत के महंगे पैसे को अरजित करेगा, मेहनत के पैसे को बचाएगा और आपको वो लाब देगा जो बड़े से बड़ा कॉस्मेटिक आपको नहीं दे सकता, आपका सातियों हमाई सात इती देर र सकता है कर दो कर दो